Welcome warriors, सभी लोगों की डिमांड है कि agniveer vayu non combatant को क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं। ये जो वीडियो बन रहा है एकदम करेक्ट है, ये सारी सुविधाएं आपको देखने को मिलेंगी जब आप एनरोल हो जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। नॉन कम्बटेंट agniveer vayu गैर लड़ाकू। पहली बात समझते हैं गैर लड़ाकू क्यों बोलते हैं। देखो, ग्रुप एक्स एंड वाई ये हैं लड़ाकू, मीन्स इनमें क्या है, ये लड़ाई जब छिड़ेगी या कहीं कुछ ऐसा होगा तो इन्हें लड़ने के लिए भेजा जाएगा, इसलिए बोलते हैं कॉम्बैट। और इनको नॉन कॉम्बैट क्यों बोलते हैं? नॉन कॉम्बैट गैर लड़ाकू होते, लड़ाई होगी तो इनको बिल्कुल टच नहीं किया जाएगा, ये जहाँ हैं वही काम करेंगे। चलो आगे समझते हैं इनको मिलने वाली सुविधाएं क्या हैं। इस बात से कई वीडियो में गलत चीज़ें बता रखी हैं, लेकिन आज मैं आपको सही चीज़ बता रहा हूँ। लीव, लीव कितनी मिलती है? तीस दिन इनको लीव मिलेगी, जिसे एनुअल लीव बोलते हैं। पूरे साल में तीस दिन लीव मिलेगी, कभी भी डाल सकते हैं, कितने बार भी जा सकते हैं इसको। और कैजुअल लीव क्या होती है? कैजुअल लीव तभी मिलेगी जब आपको डॉक्टर बोलता है कि आपको ये दिक्कत है और या कुछ प्रॉब्लम आ गई या घर पे या इमरजेंसी हो गई, इस टाइप में लीव को कैजुअल लीव बोलते हैं। घर पे अचानक मम्मी बीमार हो गई, पापा बीमार हो गए या कुछ हो गया, या अचानक जाना पड़ा किसी काम से घर पे, तो वो चीज़ कैजुअल में आती। कैजुअल मीन्स कभी-कभी अचानक इमरजेंसी। नेक्स्ट, वर्दी यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म के विषय में आपको बहुत सारी दिक्कतें हैं। यूनिफॉर्म में आपको इतने डाउट हैं कि मुझे लग रहा है कि कई लोग तो ऐसे बोल रहे हैं यार, ऐसे प्लीज़ यार गुमराह मत करो यार लोगों को, यदि आपको पता नहीं है तो मत बताएं। यूनिफॉर्म मैं बोलता हूं, चलिए यूनिफॉर्म पे स्टार्ट होते हैं। भाई यूनिफॉर्म ब्लू यूनिफॉर्म मिलेगी आपको, ब्लू यूनिफॉर्म। ये यूनिफॉर्म कब होगी? जब कहीं सेरेमनी या फिर परेड वगैरह या कोई भी ऐसी चीज़ होती है जहां ऑफिशियल टाइप का, अगर आप ऑफिस में कहीं रहते हैं तो ब्लू यूनिफॉर्म पहनते हैं। नेक्स्ट एक होती है डांगरी। डांगरी हिंदी में बोल दो आपको समझ में आएगा, या ओवरऑल बोलते हैं, ओवरऑल, ठीक है। या जब आप गार्डन में काम कर रहे हैं कटिंग वगैरह का, या आप क्लीनिंग वगैरह कर रहे हैं, उसके लिए ओवरऑल। ये क्या है, गंदी नहीं होती है कभी, मतलब अलग टाइप का है, ग्रीन कलर की मिलती है, जो गंदी नहीं होती है, वो आपको पता चलेगा। फिर आपकी नेक्स्ट कौन सी यूनिफॉर्म है, एक ऑफिशियल होती है, ऑफिशियल।
इसमें आ जाते हैं कुक। कुक के लिए अलग यूनिफॉर्म होती है, जो मेस में वेटर का काम करते हैं उनकी अलग यूनिफॉर्म होती है। इस टाइप की यूनिफॉर्म है, मैं इस पर सेपरेट वीडियो बनाऊंगा ताकि एक फ़ोटो दिखा दिखा के ताकि आपको समझ में आ सके। अब हम बात करने वाले हैं मेडिकल फैसिलिटी। मेडिकल फैसिलिटी क्या है? इस फैसिलिटी में आपको 3 पीढ़ी तक मेडिकल सुविधाएं मिलती हैं। जब आप agniveer vayu non combatant permanent हो जाएंगे तब 3 पीढ़ी तक, और इस समय सेल्फ को तो मिलेगा और अपने पेरेंट्स को भी मिलेगा। तो आप परमानेंट हो जाएंगे, परमानेंट हो जाएंगे तो जब आप परमानेंट हो जाएंगे तो आपकी वाइफ एंड चिल्ड्रन, मतलब 3 पीढ़ी और आजीवन, आजीवन मिलेगी मेडिकल फैसिलिटी। तो आप समझ में आ गए होंगे। 4 साल की ट्रेनिंग है, उसके दौरान सेल्फ को और पेरेंट्स को मिलेगा। जब आपकी शादी हो जाएगी, वाइफ आएगी, बच्चे आएंगे तो उनको मिलेगा। तो ये पिताजी, आप और आपके बच्चे, 3 पीढ़ी को मिलता है। तो नेक्स्ट आते हैं सीएसडी फैसिलिटी, कैंटीन फैसिलिटी। इसमें भी 3 बना देते हैं। कैंटीन फैसिलिटी भैया कार्ड मिलते हैं, canteen C canteen card, canteen card मिलेंगे। उससे आप ग्रोसरी जो भी ए टू जेड, यहाँ तक कि चैन, जूते और ओवरऑल जो भी, और shaving brush, A to Z daily routine के जितने भी आइटम हैं वो सारे कैंटीन में मिलते हैं और सबसे कम रेट पर मिलते हैं पूरी इंडिया या वर्ल्ड में कहीं भी उससे कम रेट पर। और ये जब आप परमानेंट हो जाएंगे तो आपको दारू भी मिलेगी, लिकर, लिकर कितनी, पाँच बोतल, पाँच बोतल दारू भी मिलेगी किसी भी ब्रांड की, वो भी जो दारू बाहर 1000 की मिलती है वो यहाँ 200 150 की मिलेगी। तो ये परमानेंट हो जाने पर है, ठीक है। फिर आपके 2 कार्ड हो जाएंगे, एक ग्रोसरी एक लिकर। कैंटीन फैसिलिटी समझ में आ गई। अभी आते हैं इंश्योरेंस। देखो ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, ऐसा किसी के साथ ना हो। यदि 4 साल के दौरान या फिर जब परमानेंट हो जाओगे उसके दौरान कुछ हो जाता है हमारे agniveer vayu कम्बाडेंट को, तो 48 लाख की जो धनराशि है वो उसके नॉमिनी वाइफ या पिताजी माताजी को जाएगी, ये 48 लाख रुपए। और स्किल सर्टिफिकेट, 4 साल जब आप जॉब करते हैं यहाँ पे तो एक स्किल सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जिसमें भी जॉब करते हैं, कुक है, सफाई और हाउस कीपिंग, कहीं भी उसका एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो भविष्य की नौकरियों में काम आएगा। अगला आता है payment and allowance. Payment and allowance की मैं स्लाइड बताने वाला हूँ, फुल डिटेल, प्लीज़ उसको ज़रूर देखें।